आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Select the options in which the genus is correctly match with all the characters found in it. पूछा गया है कौन सा ऐसा ऑप्शन यहाँ पे गिवन है जिसका जीनस के साथ सब जो कैरेक्टर्स दिए गए हैं वो मैच होते हैं। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहला है केसिया। केसिया किसमें आता है? तो केसिया आता है हमारे फैमिली फैबेसी में। और यहाँ जो कैरेक्टर्स दिए गए हैं जो कि जाइगोमॉर्फिक फ्लावर्स हैं, यानी जो फ्लावर्स हैं वो क्या है, वो बाइलैटरल सिमेट्रिकल है, मतलब एक ही प्लेन ऑफ पेपर में हम लोग इसको इक्वली डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट है इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, यानी कि जो एस्टिवेशन है वो ऐसे कवर रहता है, पहले एक लार्ज जो पेटल्स होता है या फिर सेपल्स होता है वो कवर करता है दो सेपल्स या पेटल्स को, और लास्ट में एक स्मॉल पेटल्स पाया जाता है। सेकंड है साइमोज इन्फ्लोरेसेंस, लेकिन ये जो है यहाँ पे साइमोज नहीं दिखाई देता है। साइमोज एक ऐसा इन्फ्लोरेसेंस है जिसमें पहले ही जो नोड होता है वहाँ पे फ्लावर आ जाते हैं और बाकी जो है वो लेटरल ब्रांचेस में ग्रो करने लगते हैं। लेकिन यहाँ पे केसिया में जो पाया जाता है वो क्या होता है, वो रेसिमोज, जिसमें क्या होता है जो लेटरल या फिर जो टर्मिनल ब्रांच है वो ग्रो करता रहता है और जो फ्लावर्स आते रहते हैं वो ब्रांचेस में ब्रांचिंग होने के बाद आते रहते हैं ऐसे करके, और जो, जो मेन ब्रांच है वो ग्रो करता रहता है। इसी वजह से केसिया का जो कैरेक्टर्स है वो सही से मैच नहीं है। नेक्स्ट है पी। तो पी किस फैमिली में आता है? तो पी भी फैबेसी फैमिली में आता है। और पी के अगर नोड्स देखें या फिर रूट्स देखें तो वो नोड्यूलर है, यानी जो रूट्स है उसके नीचे ऐसे नोड्स जो है वो बने हुए रहते हैं। नोड्स इसीलिए बने रहते हैं ताकि यहाँ पे नाइट्रोजन फिक्सेशन हो सके with the help of bacteria, nitrogen fixing bacteria, और इसी वजह से इन लोगों को लेगुमिनस प्लांट्स भी कहा जाता है। और जाइगोमॉर्फिक फ्लावर्स जैसा कि हम लोगों ने बात किया ये भी करेक्ट है। और लेग्यूम फ्रूट जैसे कि हम लोग बात किए कि जिसके अंदर लेग्यूमिनस प्लांट के अंदर जिसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं, और पी जो है ये एक लेग्यूमिनस प्लांट है, इसी वजह से इनमें सारे कैरेक्टर जो है करेक्टली मैच्ड है, इसी वजह से हम लोग सेकंड को टिक कर लेंगे। नेक्स्ट है सनफ्लावर जो कि हेड है, और नेक्स्ट है बेसल प्लासेंटेशन जो कि बिल्कुल करेक्ट है। सनफ्लावर को अगर हम लोग देखें तो इसके बेसल प्लासेंटेशन है, मतलब अगर हम लोग ओवरी को देखें तो यहाँ पे जो ओव्यूल सिचुएटेड रहता है वो लोअर प्लासेंटा में सिचुएटेड रहता है। नेक्स्ट है कैरियोप्सिस फ्रूट। तो कैरियोप्सिस फ्रूट क्या होता है? जो फ्लैशी फ्रूट्स होते हैं, लेकिन सनफ्लावर के जो फ्रूट्स प्रोड्यूस होते हैं उसको एचिनी फ्रूट्स कह, कहा जाता है, जिसमें क्या होता है कि सिंगल सीड ही रहता है, सिंगल सीड, और इसी वजह से जो हमारा सनफ्लावर का मैचिंग है वो कैरेक्टर्स में लास्ट कैरेक्टर करेक्ट नहीं है। लास्ट है क्यूकम्बर। क्यूकम्बर का जो फैमिली है वो क्या आता है?
वो है क्यूकेमेरिया। और यहाँ पे जो कैरेक्टर्स दिए गए हैं, पहला है पॉम, फिर है पैराइटल प्लासेंटेशन, यानी जो प्लासेंटेशन है वो पैराइटल है, यानी लास्ट की तरफ ऐसे पैराइटल एंड की तरफ जो है प्लासेंटेशन पाया गया है। और लास्ट पूछा गया है एपीगाइनस फ्लावर। एपीगाइनस मतलब कि जो प्लासेंटा है वो मिडिल में सिचुएटेड रहता है और जो पेटल सेपल्स हैं वो मिडिल से ही ग्रो करते हैं, ऐसे करके। तो यहाँ सारे कैरेक्टर्स तो सही हैं, लेकिन पहला जो पॉम वाला कैरेक्टर है ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि पॉम वाले कैरेक्टर में आते हैं कि अनकाउंटेबल सीड्स, अनकाउंटेबल सीड्स। लेकिन जो हमारा क्यूकम्बर है ये क्या होता है, ये ट्राई कार्पेलरी है, जिसमें कि तीन ओव्यूल के सेट जो है वो पाए जाते हैं। इसी वजह से यहाँ पे कैरेक्टर्स में थे फर्स्ट कैरेक्टर जो है वो गलत है। इसी वजह से हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी, जो कि सेकंड ऑप्शन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।